जय हिंद to all my respected aspirants, on behalf of goyala classes मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। इसमें हमें जो न्यूज़ मिलती है वो मिलती है कुछ रॉक आर्ट्स की बात करता है, ठीक है। ये रॉक आर्ट्स आपको दिख रहे हैं इस तरह के, मतलब जैसे आप गुफाएं हैं, जैसे भीमबेटका है, वहाँ पर हम जाते हैं तो हमें एक, एक कलाकृति दिखती है, राइट। तो यहीं से हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट जो हमारा टॉपिक होता है जिसको हम रॉक आर्ट्स कहते हैं, जो हमारे आर्ट एंड कल्चर के अंतर्गत आता है, जिससे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, राइट। जैसे किसी, जैसे वो भीमबेटका पूछ देंगे कहाँ पर है और वहाँ पर कोई चित्रकारी है उसके बारे में आपसे पूछ सकते हैं, इस तरह का डेटा आपको मिलता है, राइट। तो इसी से आज हमारा Mains a day, इसी विषय पे हमारा Mains a day रहेगा, राइट। तो आइए शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले समझते हैं कि ये रॉक आर्ट्स क्या होते हैं, ठीक है। तो रॉक आर्ट्स को समझते हैं, जैसे कि रॉक से आप समझ रहे होंगे चट्टान और उसमें कुछ कलाकृति करना। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि ये रॉक आर्ट्स आर एंशिएंट। अब देखिए एंशिएंट यानी कि प्राचीन की बात है, जैसे कि भारत का जो इतिहास हम पढ़ते हैं उसको तीन चरणों में हम विभाजित करते हैं, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और हमारा आधुनिक इतिहास। तो हम अभी प्राचीन की बात कर रहे हैं, राइट। तो ये प्राचीन को दर्शाता है, इंसान द्वारा बनाया गया है, ह्यूमन मेड है। और इसमें हम क्या देखते हैं, कुछ मार्किंग होती है, कुछ पेंटिंग होती है, कुछ स्कल्पचर होता है, यानी कि चिन्हित होता है, ये चित्र होता है, मूर्तियां बनी होती हैं इस पर, राइट। तो ये बात आपने देखना है। और देखिए भारत के साथ एक सबसे बड़ी बड़ी अच्छी बात है कि भारत जो है वो इन कलाकृतियों के लिए, ये प्राचीन जो कलाकृतियां हैं उनके लिए भारत भंडार है। तो इसको ऐसे भी आप कह सकते हैं कि आपके एग्जाम में आपसे क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जाएंगे इससे, क्योंकि भारत भंडार है, राइट। तो आइए देखते हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो ये रॉक आर्ट है इसको तीन चरणों में विभाजित किया जाता है, ठीक है। याद रखेंगे कितने, तीन चरणों में। जो पहला है उसको हम कहते हैं पेट्रोग्लिफ, पेट्रोग्लिफ्स, ठीक है। ये क्या होता है, ये जैसे ये चट्टान है समझ लीजिए, कोई पत्थर है बहुत बड़ा, उसमें इसको जैसे होता है ना हम लोहे से खोद देते हैं, बिल्कुल उसको बिल्कुल मार्क कर देते हैं, घिस देते हैं, बिल्कुल इनक्रेव कर देते हैं उसको, ठीक है। तो ये इसको कहते हैं, इसमें काफ करना कहते हैं, ठीक है। जैसे अभी मैं पिक्चर दिखाऊंगा आपको तब आपको समझ में आएगा। ये देखिए, तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि ये इस तरह से बिल्कुल किसी शार्प, कोई तीखी वस्तु द्वारा इसको आकार दिया जाता है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं हम कहेंगे ये काफ़ी मजबूत होता है, इसलिए इसका जो, जो समय है वो काफ़ी लंबा है, मतलब ये ईजिली जो है विलुप्त नहीं होता है आसानी से, राइट। तो इसीलिए इतना पुराना हमें आज भी दिखता है। तो इसे हम क्या कहते हैं, आपने याद रखना है, इसे हम कहते हैं पेट्रोग्लिफ्स, ठीक है। दूसरा होता है पिक्टोग्राफ। पिक्टोग्राफ में क्या होता है, मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ, आप समझ में आएगा। इसमें किसी भी सतह पे, चाहे वो गुफा की सतह हो, चाहे वो पत्थर की सतह हो, काफ़ी बहुत बड़ा चट्टान है उसकी सतह है, या कोई दीवार है, जो ब्रिक्स से बनाई गई है, ठीक है, तो उसकी सतह पे जब हम रंगों का इस्तेमाल करके कलाकृति करते हैं तो उसको हम कहते हैं पिक्टोग्राफ, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है आप समझ रहे होंगे कि इन दोनों में क्या फ़र्क है, क्योंकि बहुत से एस्पिरेंट इन दोनों का फ़र्क नहीं समझ पाते हैं कि जो पेट्रोग्लिफ्स है और जो पिक्टोग्राफ है उसमें फ़र्क क्या है। एक में क्या है, क्रेविंग है, मतलब अंदर उसे खोद के बना दिया जाता है, और एक में क्या है, केवल जो है रंगों का इस्तेमाल किया जाता है, राइट। और जो तीसरा है उसको हम अर्थ फिगर कहते हैं। अर्थ फिगर, अर्थ फिगर मतलब जैसे कि आप जानते हैं जो मूर्तियां बनाई जाती हैं मिट्टी के द्वारा, जो मूर्तियां बनाई जाती है उसे हम अर्थ फिगर कहते हैं, क्योंकि मिट्टी कहाँ से निकली है, ज़मीन से निकली है, और उसको हमने क्या किया है, एक उसको एक आकार दे दिया है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे पिक्चर पे। तो देखिए ये तीन आपने याद रखना है, ये जिसे हम पेट्रोग्लिफ्स कहते हैं, ये जिसे हम पिक्टोग्राफ कहते हैं, और ये जिसे हम अर्थ फिगर कहते हैं। तो ये आते हैं आपके रॉक आर्ट्स में, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। अब हम बात करेंगे प्री हिस्टोरिक रॉक पेंटिंग। अब उससे पहले हमें समझना पड़ेगा ये जो प्री हिस्टोरिक होता है, जिसे हम प्रागैतिहासिक काल कहते हैं, ये क्या होता है, ठीक है। देखिए मेरा जो उद्देश्य होता है वो ये होता है कि आपके जो कॉन्सेप्ट हैं उसको मैं अच्छी तरह समझा दूँ, राइट। अब हिंदी इंग्लिश में उतना फर्क नहीं पड़ता है जितना हमें कॉन्सेप्ट से फर्क पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा जो हिस्ट्री होती है उसको, जैसे अभी मैंने बताया आपको कि हम उसको विभाजित करते हैं तीन चरणों में, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक। परंतु यहाँ पर हम उसको एक आधार के कारण उसको हम फिर तीन चरणों में विभाजित करते हैं। एक होता है प्री हिस्ट्री, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, एक सेकेंड, प्री हिस्ट्री, एक होता है प्रोटो हिस्ट्री और एक होता है हिस्ट्री, यानी कि नॉर्मल इतिहास। प्री हिस्ट्री का मतलब होता है यहाँ पर जो लेख है, जो राइटिंग है, उसका आविष्कार नहीं हुआ है। यहाँ पर प्री वाले में राइटिंग का आविष्कार नहीं हुआ है, और जो हिस्ट्री है यहाँ पर राइटिंग का आविष्कार हो चुका है, राइटिंग का आविष्कार यानी कि लेख का आविष्कार हो चुका है। और जो प्रोटो है ये ऐसा समय है जब ये ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है ना, प्री से जब आप हिस्ट्री की तरफ जा रहे हैं, यानी कि प्री हिस्ट्री से जहां लेख नहीं है और आप हिस्ट्री की तरफ जा रहे हैं जहां लेख आ गया है पूरी तरह, तो ये जो बीच का समय उसको हम कहते हैं प्रोटो हिस्ट्री। अर्थात इसको एक उदाहरण से ज़्यादा बेहतर आप समझ पाएंगे। अगर मैं बात करूं हड़प्पा सभ्यता की, जिसे हम इंडस वैली सिविलाइजेशन भी बोलते हैं, वहां पर आपको पता है वहां पर लेख यानी कि राइटिंग हमें दिखती है, लेख दिखते हैं, परंतु उसे वर्तमान यानी कि आज की तारीख तक उसे डिसाइफर्ड, उसे अनकोट नहीं किया गया। तो लेख तो हैं परंतु काम के नहीं है। तो इसीलिए जब भी आपको पूछा जाएगा कि हड़प्पा सभ्यता यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन आप किस चरण में रखेंगे, तो आप उसे रखेंगे प्रोटो हिस्ट्री। कारण मैंने बता दिया आपको कि लेख तो हैं परंतु आज तक उसे डिसाइफर्ड यानी कि अनकोट नहीं किया गया है, ठीक है। तो इस तरह से जो विभाजन आपको मिलता है लेख के आधार पे, वो तीन मिलता है, प्री, प्रोटो और हिस्ट्री। तो यहाँ पर प्री की बात हो रही है, तो लेख नहीं है और आदमी कहीं ना कहीं उस समय का जो एक, एक जो हम जब एंथ्रोपोलॉजी पढ़ते हैं तो उसमें हमें पता चलता है कि जो उस समय का आदमी है वो कहीं ना कहीं एक जंगली आदमी हुआ करता था। अभी मैं जंगली शब्द का इस्तेमाल करूंगा क्योंकि वो जंगलों में रहता था और वहीं से उसने हल्के हल्के एक फैमिली बनाई। उसके बाद आप जानते हैं समाज बनता है, आगे की बात तो आप जानते हैं, राइट। तो यहाँ पर क्या है, हमें देखना है कि जो प्री हिस्टोरिक है, मुझे उम्मीद है आप समझ चुके हैं हम किस काल की बात कर रहे हैं, जब लेख का आविष्कार नहीं हुआ है। तो प्री हिस्टोरिक रॉक्स पेंटिंग है, it can be defined as event occurred before the existence of writing records, यानी कि मैंने बता दिया इसमें जितना भी हमें अवशेष मिलेंगे, यानी कि जितने भी हमें साक्ष्य मिलने वाले हैं, चाहे वो चट्टानों में कुछ लिखा गया है खोद के, चाहे कुछ पेंटिंग के द्वारा लिख-, लिखा गया है, चाहे कुछ मूर्तियां बना रखी हैं जो इस समय की है, तो वो सभी इसमें आ जाएंगी किसमें, प्री हिस्टोरिक काल में, ठीक है। Prehistoric paintings are generally executed on rocks and these rocks engraved are called petroglyphs. ये मैंने बता दिया। ज्यादातर क्या होता था कि जो प्री हिस्टोरिक का जो समय है उस समय क्या होता था, ज्यादातर जो कलाकृतियां हैं वो ज्यादातर चट्टानों में की जाती थी, यानी कि रॉक्स पे की जाती थी, ठीक है। और कौन सी होती थी, पेट्रोग्लिफ्स ज्यादातर, क्योंकि उस समय रंगों के बारे में उनको पता नहीं था, तो वो क्या करते थे, जैसे कोई पत्थर उठा लिया, ठीक है, पत्थर को थोड़ा तीखा किया और उससे खोदना शुरू कर दिया, कुछ कुछ आकार देना शुरू कर दिया, ठीक है। तो अगर पिक्टोग्राफी और पेट्रोग्लिफ्स में पहले क्या आया, तो ये आया पेट्रोग्लिफ्स, ये आप कह सकते हैं, राइट। अगर हम बात करें भारत के उपलक्ष्य में कि भारत की जो पहली जो ऐसी पेंटिंग हमें दिखती है जिसको हम पेट्रोग्लिफ्स श्रेणी में डालेंगे, वो कौन सी होगी, वो देखते हैं। The first discovery of rock painting in India was made in 1867 और 1868 के समय, ठीक है, 1867 और 1868 के समय, यानी कि इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 आ चुका है, ठीक है, और इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 आने वाला है, यानी कि दो, मैंने आपको बताया है तीन इंडियन काउंसिल एक्ट होते हैं, तो पहला इंडियन काउंसिल एक्ट और दूसरे इंडियन काउंसिल एक्ट के बीच में हमें ये साइट मिलती है, ऐसे आप याद रखेंगे। तो इसे कौन ढूंढते हैं, इसे ढूंढते हैं आर्कीबोल्ड कैरिलेले, ठीक है। अब इसका जो प्रोनाउंसिएशन है हो सकता है वो गलत हो, परंतु इंपॉर्टेंट वो नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि आपको ये नाम पता होना चाहिए, आर्कीबोल्ड कार्किलेल। ये जो थे इन्होंने खोज करी थी पहली हमारी जो पेंटिंग है, जिसको हम कह सकते हैं कि वो पेट्रोग्लिफ्स पेंटिंग है, यानी कि आप समझ गए होंगे, वो पिक्चर मैंने आपको समझा दी, राइट। ये बात आपने याद रखना, इंपॉर्टेंट डेटा। आगे देखते हैं प्री हिस्टोरिक रॉक पेंटिंग में आगे देखते हैं जो बचे कुचे हैं, रेमनेंट्स हैं जो हमें मिलते हैं पेंटिंग के, ये हमें कहाँ कहाँ मिलते हैं? अगर भारत की बात की जाए वो मध्य प्रदेश में मिलते हैं, उत्तर प्रदेश में मिलते हैं, आंध्र प्रदेश में मिलते हैं, कर्नाटका में मिलते हैं, उत्तराखंड में मिलते हैं और बिहार में मिलते हैं। जैसे अगर मैं मध्य प्रदेश का बोलूँ, जैसे मैंने भीमबेटका बोला था, तो भीमबेटका कहाँ है? भीमबेटका मध्य प्रदेश में है। वहीं पर मैं लखू उडियार, उडियार मतलब गुफा, तो लखू उडियार की बात करूँ, वो आपको कहाँ मिलती है? वो आपको उत्तराखंड में मिलती है। तो देखिए यहाँ से आपके कैसे प्रश्न बनते हैं। अगर आप कोई प्री का एग्जाम देते हैं तो उसमें ऐसे पूछ देते हैं लखू उडियार कहाँ है, आगे आपको राज्यों के नाम दे देंगे। भीमबेटका कहाँ है, आगे आपको राज्यों का नाम दे देंगे। और जब मेंस राइटिंग आप करते हैं तो मेंस राइटिंग में ये आप कोट कर सकते हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, तो उससे आपके मार्क्स बेहतर मिलते हैं, राइट। तो ये ये स्टैटिक डेटा है, ये आपको याद रखना है। अब जो पेट्रोग्लिफ्स हैं, जैसे ये हमने देखा है, ये कहीं ना कहीं हमें क्या दिखाते हैं, ज़्यादातर इसमें हमें दिखता है कि हंटिंग सीन्स दिखते हैं। हंटिंग मतलब आप ऐसा देखेंगे कि कुछ लोग जानवर का शिकार कर रहे हैं इस तरह का, और प्रोसेसिंग ऑफ एनिमल्स दिखेगा, यानी कि जैसे कहीं ना कहीं जो जानवर है उनको मारते हुए दिखाया जाएगा, right. Dancing of human figures, मतलब इसमें जो जो मानव को दर्शाया जाता है उसको कहीं ना कहीं डांस के फॉर्म में दिखाया जा रहा है, राइट। तो ये ज़्यादातर जो भी ऊपर हमने देखा ये मेन थीम्स होती थी, मतलब ज़्यादातर इसी में ज़्यादातर पेंटिंग हमें दिखती थी, राइट, कि इंसान क्या कर रहा है, जानवर को मारते हुए दिखाया जा रहा है, या इंसान का जो समूह है वो डांस करते हुए दिखाया जा रहा है, ठीक है, नाचते हुए दिखाया जा रहा है, ठीक है। और ये जितना आपको दिखाई दे रहा है, जो जम्मू एंड कश्मीर में अगर आप जाएंगे वहाँ की जो ये पेट्रोग्लिफ्स जो पेंटिंग है वहां पर आपको मुख्यतः यही दिखेगा, राइट। आगे देखते हैं, साउथ इंडिया, साउथ इंडिया ऐसा हमारा भाग है, अगर मैं इस आधार पर बात करूं, ये रॉक कलाकृति के आधार पर बात करूं, तो हमारा जो साउथ इंडिया है वहां पर हमें पिक्टो पिक्टोग्राफ भी मिलता है और पेट्रोग्लिफ्स मिलते हैं। अब मुझे उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे पिक्टोग्राफ और पेट्रोग्लिफ्स, क्योंकि ज़्यादातर ये है जो उत्तरी भारत है वहां पर जो साइट्स हैं या तो वहां पर पेट्रोग्लिफ्स होते हैं या पिक्टोग्राफ होते हैं, परंतु दक्षिण भारत में हमें दोनों मिलते हैं, राइट। अब देखिए, अब जो चरण है ये, जो पेंटिंग का जो विकास हो रहा है, देखेंगे अब अभी हम पढ़ने वाले हैं किस तरह से पेंटिंग का विकास होगा, उसको भी तीन चरणों में विभाजित किया है समय के अनुसार, ठीक है। तो सबसे पहला है आपका अपर पैलियोलिथिक पेंटिंग, जिसे ऊपरी पूरा पाषाण चित्रकारी बोला जाता है। दूसरा है मेसोलिथिक और तीसरा है आपका चालकोलिथिक। चालकोलिथिक मतलब ताम्र पाषाण, ठीक है। अब देखिए यहां पर भी वही है, सिंपल सा जो मैंने पहले बताया था। देखिए इससे और इसमें जब परिवर्तन हुआ है, ये अपने में पूरा है, यानी कि जो पहला है इसे मैं दूसरा मानता हूं, इसे तीसरा। जो पहला और तीसरा है वो अपने में पूरा है, मतलब पहले का पूरी तरह जब परिवर्तन हो गया तो तीन में आ गया, ठीक है। परंतु जब ये परिवर्तन हो रहा है तो बीच का जो समय है उसको हम दो कहते हैं। तो जो मेसोलिथिक जो समयकाल है वो असल में उसमें कुछ विशेषताएं आपको पैलियोलिथिक की मिलेगी, अपर पैलियोलिथिक की मिलेगी, और कुछ विशेषताएं मेसोलिथिक में आपको किसकी मिलेगी, चालकोलिथिक की, क्योंकि इसमें परिवर्तन हो रहा है किसमें, स्टेज टू में, ठीक है। तो आप समझ पाए होंगे। आगे देखते हैं, तो शुरुआत करेंगे अपर पैलियोलिथिक से। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे, इसको टेक्निकली कहा जाता है प्रिमिटिव मैन, मतलब ये एक तरह से यहाँ से फिर मानव बनना शुरू हो गए हैं। जैसे हम सभी जानते हैं कि मानव एंथ्रोपोलॉजी में जो हम पढ़ते हैं, आपको पता ही है किस तरह से मानव का विकास हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें दिखता है कि प्रिमिटिव मैन इसलिए कहते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं ये पूरा मानव की तरह दिखने लग गया है, ठीक है। तो जो अपर पैलियोलिथिक एज है, इसको हम मानते हैं कि ये चालीस हज़ार साल पहले शुरू हुआ, चालीस हज़ार साल पहले। और ये क्या होता है कि भौगोलिक कारणों की वजह से अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग माना जाता है। तो इसीलिए बहुत सी किताबें कहीं पर चालीस हज़ार लिखा होगा, कहीं कहीं पर पचास हज़ार लिखा होगा, परंतु हमें लगभग का समय पता होना चाहिए। तो लगभग इसका जो समयकाल है वो है चालीस हज़ार साल पुराना, ठीक है। और इस समय पे जो ये प्रिमिटिव मैन है वो कहीं ना कहीं मेड ग्रेटेस्ट कल्चरल प्रोग्रेस, यानी कि सांस्कृतिक तौर पे ये लोगों ने काफ़ी प्रोग्रेस कर दी थी। क्योंकि हम सभी जानते हैं, अगर एंथ्रोपोलॉजी हम पढ़ते हैं तो सबसे पहले ये जानवर की कैटेगरी में ही आते थे, फिर हल्के हल्के इन्होंने क्या किया, एक, एक फैमिली बनाना शुरू किया। पहले तो अकेले रहते थे, हंटर और गैदरर्स होते थे। जैसे हम क्लास नाइन्थ की जब एनसीईआरटी पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि ये क्या जानते थे, हंटिंग करना जानते थे, शिकार करना जानते थे, और अपने शिकार को क्या करते थे, कहीं ना कहीं इकट्ठा करते थे गाँव मतलब गुफा में, ठीक है। फिर हल्के हल्के ज़्यादातर अकेले रहते थे, फिर हल्के हल्के क्या हुआ, इन्होंने फैमिली बनाई, फिर फैमिली भी फैमिली में रहने लगे, समूह में रहने लगे, फिर हल्के हल्के आज जो हम हैं वो ये धीरे धीरे परिवर्तन होता रहा, ठीक है। तो ये है, यहाँ तक हम देखेंगे कि जो ये पैलेोलिथिक एज जब हम पढ़ते हैं तो हमें दिखता है कि यहाँ पर इन्होंने काफ़ी हद तक सांस्कृतिक तौर पे तरक्की कर ली थी, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे कि अब वो तरक्की कैसी है, सांस्कृतिक तौर पे तरक्की से मतलब है कि इन्होंने कुछ हथियार बनाना शुरू कर दिया था। और हथियार ज़्यादातर किसके बने होते थे, हड्डियों के, ठीक है, जो दांत होते हैं, अब इंसानों के दांत नहीं, वो जैसे हाथियों के दांत होते हैं ना, तो इस तरह से, और हॉर्न्स, हॉर्न्स मतलब सींग, तो इन्होंने कहीं ना कहीं एक हथियार बना लिया था, ठीक है। ये जान चुके थे कि इस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है, राइट। आगे हम देखते हैं, अब जो अपर पैलियोलिथिक जो साइट्स हैं भारत में वो कौन कौन सी हैं, वो हमें दिखती है आंध्र प्रदेश में दिखती है, कर्नाटका, सेंट्रल मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, सदर्न उत्तर प्रदेश यानी कि दक्षिणी उत्तर प्रदेश और सदर्न बिहार, दक्षिणी बिहार की तरफ, ठीक है। तो ज़्यादातर अगर आप ध्यान देंगे इन बातों में तो आपको एकदम उत्तरी भारत का हिस्सा नहीं दिखता है, इसमें थोड़ा नीचे का हिस्सा दिखता है। क्यों? क्योंकि इसके पीछे कारण यह है, क्योंकि जबकि मैं बात कर रहा हूँ इस समय ठंड बहुत थी, इतना गर्म नहीं था। तो ज़्यादातर क्या था, जैसे कि आप जानते हैं भूगोल यानी कि ज्योग्राफी का सिद्धांत है कि अक्षांश का संख्या जितनी छोटी होगी उतना गर्म होगा। यानी कि अगर मैं जीरो डिग्री अक्षांश की बात करूं, यानी कि जो भूमध्य रेखा है जिसे हम इंग्लिश में इक्वेटर कहते हैं, वहाँ की तुलना अगर मैं 80 डिग्री के अक्षांश से करूँ, जो ध्रुव के पास होगा, यानी कि पोल के पास होगा, तो ऑब्वियसली जाहिर है कि जो 80 डिग्री का अक्षांश होगा वो बहुत ठंडा होगा। तो मेरा कहने का तात्पर्य है अक्षांश की संख्या जितनी बढ़ेगी वो उतना ठंडा होगा। तो यानी कि जितना आप उत्तर की तरफ जाएंगे उतना ठंडा होगा। तो उस समय का आदमी, अब उतना कपड़े तो थे नहीं उसके पास, तो ज़्यादातर वो नीचे रहता था, ठीक है। तो इस तरह से आपने आइडिया लगाना होता है, कॉन्सेप्ट समझने होते हैं, तो आप कहीं पर भी एक बता सकते हैं। आप जम्मू एंड कश्मीर में टिक करके नहीं आएंगे, क्योंकि अगर आपको ये लॉजिक समझ में आता है, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा। अब इनकी जो पेंटिंग की टेक्निक थी, ठीक है, तकनीक क्या इस्तेमाल करते थे, तो जो पेंटिंग होती थी अपर पैलियोलिथिक फेजेस की, ये लीनियर होती थी। लीनियर मतलब क्या होता है? लीनियर मतलब मैं लाइन खींच दूंगा, ठीक है। जैसे इसको ऐसा समझिए, लीनियर का मतलब क्या होता है, जैसे मैं वन लिखूं और यहाँ पर टू लिखूं, यहाँ थ्री लिखूं, असल में वन वन मतलब असल में टू है क्या, टू है वन और वन, यस। थ्री क्या है, थ्री भी है वन और वन, अगर थ्री बार उसे लिखूं तो यहाँ पर अब सीधी लाइन आ सकती है ना, तो इसे लीनियर कहते हैं, मतलब एक सीक्वेंस होता है उसमें। तो यहाँ पर आप देखिए पेंटिंग देखिए, यहाँ पर आपको देखिए लाइन खींच पाएंगे आप, ये देखिए, ये देखिए मैं लाइन खींच पा रहा हूँ। तो ज़्यादातर जो पेंटिंग हमें इस समय की दिखती है वो एक लीनियर फॉर्म में दिखती है, लीनियर, आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल, ठीक है। तो इस तरह से आपने अपने जो मेंस है उसमें ये विशेषताएं जरूर लिखनी है, ठीक है। हो सके तो पिक्चर भी बना दीजिए, और पिक्चर बनाएंगे तो ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे। लीनियर लिखना और लीनियर दिखाना ज़्यादा दिखा के फायदा होता है, राइट। तो यहाँ पर हमने देखा कि इसकी जो विशेषता है वो किस तरह की लीनियर रिप्रेजेंटेशन था, और ज़्यादातर जो इस्तेमाल करते थे दो रंगों का करते थे, ग्रीन और डार्क, ठीक है। अब आप कहोगे सर इनको रंगों का ज्ञान था क्या? नहीं, इनको ये पता नहीं था कि हरे को हरा कहते हैं या लाल को लाल कहते हैं, इनको ये पता नहीं था, परंतु ये पता था कि कुछ है, कलर है ये, ठीक है, रंग है ये, क्योंकि ये जो चट्टाने थी, ज़्यादातर ये जो चट्टाने थी इसके जो पत्थर थे वो आप देखेंगे जो मेटामॉर्फिक रॉक्स होते हैं, मेटामॉर्फिक रॉक्स जैसे ज्योग्राफी में हम पढ़ते हैं, इग्नियस रॉक होते हैं, मेटामॉर्फिक रॉक्स होते हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स होते हैं। तो ज़्यादातर ये जो चट्टाने हैं, ये जो रॉक्स हैं, ये आपकी मेटामॉर्फिक रॉक्स में थी, ठीक है। ये बात आपने याद रखना, अभी आगे आएगा आपको। तो उससे क्या होता था, उसमें कुछ केमिकल रिएक्शंस होते हैं तो वो रंग छोड़ते हैं। ये देखिए, अब जैसे ये जो ये जो आपको दिख रहा है, ये जो पत्थर आपको दिख रहा है, इसे हम क्वार्ट्जाइट कहते हैं। क्वार्ट्जाइट जो है वो मेटामॉर्फिक जो जो समूह है रॉक्स का, चट्टानों का, उसमें आता है, ठीक है। तो इस तरह का देखिए, है ना, तो यहाँ से कलर भी निकलते हैं, पिगमेंटेशन होता है, राइट। तो जैसा कि मैंने कहा, इनको ये नहीं पता है कि हरे को हरा कहते हैं या ग्रीन मतलब लाल को लाल कहते हैं, नहीं, ये पता है कि कुछ तो है। तो एक अपने समझ के हिसाब से उस समय वो लोग क्या करते थे, पेंटिंग करते थे। इसीलिए हम कहते हैं कि उस समय ज़्यादातर जो इस्तेमाल किया जाता था वो ग्रीन और डार्क रेड का किया जाता था, ठीक है। आगे देखते हैं, the wall of rock shelter caves are made of quartzite. ये मैंने बता दिया, जो दीवारें होती थी जहां पर ये पेंटिंग कर रहे हैं तो वो ज़्यादातर किसकी होती थी, क्वार्ट्जाइट की, ठीक है। तो इसीलिए क्या होता था, मैंने कहा था कि ये जो इसमें जो जो मिनरल्स निकलते हैं इसमें ये पिगमेंट्स का काम कर सकते थे। पिगमेंट मतलब कहीं ना कहीं जो पिगमेंटेशन का असली जो मतलब होता है वो होता है कि वो जो वेव्स होती है ना, जो कलर्स की जो वेव्स होती हैं, उसको वो हर वेव्स को वो रिफ्लेक्ट नहीं करते हैं, तो इसीलिए आपको कलरफुल दिख, दिखता है। हालांकि ये तकनीकी भाषा है, साधारण तौर पे ये याद रखिएगा कि रंग इससे निकल सकते हैं, ठीक है। One of the most common mineral was ochre, गेरू, जैसे गेरू कलर होता है ना, उसको हम ऑखरे कहते हैं। तो ज्यादातर जो ये मिनरल का इस्तेमाल करते थे वो कौन सा होता था, वो होता था गेरू, ठीक है, जो खनिज का इस्तेमाल करते थे, ठीक है। और उसमें ये कुछ मिक्सिंग कर देते थे, जैसे लाइम का मिक्स करते थे और पानी का, ठीक है। तो पानी द्वारा वो क्या बन जाता था, एक कलर टाइप का बन जाता था। और उसको क्योंकि वो अब तरल हो गया है, क्योंकि खनिज क्या है, ये तो अभी सॉलिड फॉर्म में है, मिट्टी भी बनाई तो कहीं ना कहीं सॉलिड होगी, परंतु उसमें पानी मिलाएंगे तो फिर कहीं ना कहीं तरल पदार्थ वो बनता था और कहीं ना कहीं उससे इस्तेमाल करके ये क्या करते थे, पेंटिंग करते थे, राइट। आगे देखते हैं, they use different mineral to make colours, ठीक है, जैसे red, white, yellow and green, अलग अलग वो मिनरल इनको पता मिल गए थे क्योंकि क्वार्ट्जाइट था तो वो अलग अलग कलर का होता है, तो उससे ये क्या करते थे, उसका कलर का इस्तेमाल करते थे, ठीक है। उसमें मैंने बता ही दिया, लाइम मिलाते थे, पानी मिलाते थे और इस्तेमाल करते थे। White, dark red, green were used depict large animals. अब देखिए यहाँ पर ये छोटी छोटी बातें, ये बहुत ध्यान देनी है आपने मेंस में लिखते समय। जो बड़े जो जानवर को ये दर्शाते थे, ज्यादातर उनके लिए कौन कौन सा रंग इस्तेमाल करते थे, व्हाइट, डार्क रेड, एकदम गहरा लाल, और ग्रीन हरा, सफेद, गहरा लाल और हरा, ठीक है, ये बात आपने याद रखनी है। और ज्यादातर ये जो रेड का इस्तेमाल करते थे, देखिए ऊपर है गहरा लाल और ये है लाल, वो लाल का इस्तेमाल करते थे हंटर्स का, यानी कि जो इंसानों को ये दिखाते थे, ठीक है। और जो ग्रीन होता था उसको ये दिखाते थे डांसर्स, जैसे मैंने कहा ये जो मानव की जो कलाकृति बनाते थे तो उसको नाचते हुए दिखाते थे, तो वहां पर कौन सा रंग इस्तेमाल करते थे, ग्रीन। तो देखिए ये छोटी छोटी बातें आपने क्या लिखनी है, अपने मेंस में कोट करनी है, ठीक है। आगे देखेंगे डिपिक्शन ऑफ एनिमल। अब आप देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इस तरह का ये जानवर को दिखाया जा रहा है, तो कौन कौन से जानवर का दिखाया जाता था, तो ये दिखाते थे बिसन्स को। ये देखें बाइसन ये है जो आपके ज्यादातर उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है, एक तरह का सांड जैसा होता है, अगर आप देख पाएंगे तो बाइसन कहाँ दिखता है आपको, उत्तरी अमेरिका में। एलिफेंट्स, टाइगर्स, राइनोस, बोर्स, तो इस तरह के। और कहीं ना कहीं जो ये इंसानों को दिखाते थे, इंसानों को ये एक डंडे की तरह दिखाते थे, स्टिक, मतलब इस तरह का आपको दिखाता हूँ, ये ये इनके लिए इंसान है, ठीक है, इस तरह की कलाकृति बनाते थे इंसान के लिए, ठीक है, ये बात आपने याद रखनी है। तो इसलिए देखिए जो जब हम ये आर्ट एंड कल्चर पढ़ते हैं तो बहुत छोटी छोटी बारीकियों का ध्यान देते हैं, क्योंकि ये एक संस्कृति से जुड़ी होती है, ठीक, तो हमें छोटी छोटी बातों का ध्यान देना होता है, ठीक है। अब हम सीधे आएंगे पैलेोलिथिक से मेसोलिथिक पेंटिंग में। मेसोलिथिक में आप देखेंगे कि यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है कि यहाँ पर तक क्या है, अब थोड़ा सा तो जो संस्कृति है वो थोड़ा सा और अच्छी हो गई, अच्छी से मेरा मतलब है कहीं ना कहीं कुछ ज़्यादा ज्ञान आ गया है, ठीक है। और ये कहीं ना कहीं पैलेोलिथिक और न्यूलिथिक के बीच में आता है, कौन सा, मेसोलिथिक, इसीलिए मैंने कहा था ये बीच में आएगा।
While the start and the end date of Mesolithic vary, यानी कि जैसे कि जो मेसोलिथिक के लिए जो समय काल है वो बताया जाता है कि ये दस हज़ार से आठ हज़ार के मध्य का है, दस हज़ार से आठ हज़ार बीसी बिफोर कॉमन एरा के मध्य का है, परंतु ये अलग-अलग क्षेत्रों में, अलग-अलग जो भौगोलिक क्षेत्र है, यानी कि जो ज्योग्राफिकल एरियाज हैं, वहाँ अलग-अलग है ये, ठीक है। तो फिलहाल हम कितना मानेंगे, दस हज़ार से आठ हज़ार, क्योंकि भारत के हिसाब से हम इतना ही मानते हैं इसे लगभग आसपास। और इस पीरियड में हमें क्या दिखता है, ज़्यादातर इस्तेमाल हुआ है रेड कलर का। जैसे आप ये पिक्चर देख पा रहे होंगे, ये एक मेसोलिथिक पेंटिंग है। तो देखिए आपके सामने वो पेंटिंग भी होगी, कभी-कभी ऐसे पेपर भी हो सकते हैं आपके सामने वो पेंटिंग दिखा दे और आपसे पूछे ये मेसोलिथिक की है, चालकोलिथिक की है या पैलेोलिथिक की है, तो आपको वो विशेषताओं के आधार पर आपको ट्रेस करना होगा, ठीक है। और मेंस में तो आपने दिखा नहीं है, तो ज़्यादातर किसका इस्तेमाल करते हैं, रेड कलर का, ठीक है। आगे देखते हैं, इसमें अब जो थीम्स हैं, पहले वाले के अगर मैं तुलना करूं अपर पैलेोलिथिक से, अगर मैं इसकी तुलना करूं तो अपर पैलेोलिथिक से ज़्यादा इसमें थीम्स आ गई हैं, मतलब अलग-अलग एक पिक्चर्स देखते हैं अलग-अलग, ठीक है। परंतु इसमें क्या था, जो पेंटिंग्स थी उनका साइज छोटा हो गया था। तो एक विशेषता ये भी है कि आपका जो मेसोलिथिक की जो पेंटिंग्स होंगी उसका जो साइज होगा, अगर मैं तुलना करूंगा पैलेोलिथिक से, वो छोटा होगा, राइट। और थीम्स देखिए, थीम्स में अब आ गया है हंटिंग सीन, वो हमें पहले भी दिख रहा था, ठीक है। पीपल हंटिंग इन ग्रुप, अब पहले ये दिखता था कि लोग हंटिंग कर रहे हैं, अब ये दिख रहा है कि ग्रुप में हंटिंग कर रहे हैं। तो यहीं से तो हमें पता चलता है कि लोग कैसे आए। पहले वो अकेले थे, फिर वो फैमिली बनाने लगे, फिर वहीं से समाज आता है, फिर समाज से राज्य बना, राज्य से संविधान बना, राइट। तो ये देखिए यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह से, अब यहाँ पर देखिए लोग है ना, इतने लोग ये देखिए हंटिंग करते हुए दिखा रहे हैं, और ये लीनियर पिक्चर, यहाँ पर भी लीनियर पिक्चर है। तो हम hunting armed with barbed spears, यानी कि भाला दिख रहा है, पॉइंटेड स्टिक यानी कि भाला, एरो, बो एंड एरो यानी कि धनुष बाण दिख रहा है। तो primitive man with traps and snares, traps and snares मतलब होता है जैसे फंदा बनाते हैं ना, जैसे कभी जंगल में आपने देखा होगा कि जानवर के लिए फंदा बना देते हैं, जानवर आता है रात को और वो फंदे में फंस जाता है, तो वही होता है ट्रैप और स्नेयर्स, ठीक है। ये बात आपने याद रखनी है। तो ये भी दिखता है हमें यहाँ पर इनकी पेंटिंग में, तो ट्रैप और स्नेयर्स की जो भी पेंटिंग होगी वो आप समझ जाएंगे कहाँ की है, मेसोलिथिक की। तो डिपिक्शन ऑफ एनिमल, कौन कौन से एनिमल थे, एलिफेंट थे, बिसन थे, टाइगर थे, तो बहुत सारे वही थे, कुछ एक दो नए आ जाते हैं। तो आप इन दोनों नोट्स की तुलना करना, जब आप जानवरों को लिखेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा कि जो मेसोलिथिक में है कौन से नए जानवर हमें मिलते हैं, राइट। आगे देखते हैं, मेसोलिथिक में सबसे इंपॉर्टेंट आपकी भीमबेटका, ये बात आपने याद रखना है क्योंकि भीमबेटका में अगर आप देखोगे काफी बड़ा है ये, काफी केव्स यहाँ मिलती है, मोर देन 500, और ये मध्य प्रदेश में, ये बात आपने याद रखनी है। ये जो आपका भोपाल है, जो एक राजधानी है मध्य प्रदेश की, उसके दक्षिण में ये पड़ता है, और ये विंध्या जो रेंज है मध्य प्रदेश की वहां पर है ये। और यहाँ पर मोर देन 500 रॉक पेंटिंग्स हैं, 500 से ज़्यादा यहाँ पर रॉक पेंटिंग्स मिलती है, ठीक है। कभी आपको मौका मिले यहाँ जाके देखिए तो आपको और बेहतर समझ में आएगा, ठीक है। द केव्स ऑफ भीमबेटका, अब ये जो केव्स है भीमबेटका की, इसकी खोज किसने करी है? इसकी खोज 1957 और 58 में हुई है, 1957 और 58 में खोज हुई है, यानी कि एक तरह से हम बेरुबारी केस 1960 का, उससे दो साल पहले, ऐसे लिंक करना होता तो दो साल पहले बेरुबारी केस से ये खोज हुई है इसकी, और किसने करी है? वी एस वकंकर ने, वी एस वकंकर ने इसकी खोज की है, ठीक है। तो इस तरह का डेटा आपके प्री में भी काम आ जाएगा और मेंस में भी आपने कोट करना है।
अब जो जो ये है भीमबेटका जो है, इसकी इंपॉर्टेंट इसलिए भी है, इंपॉर्टेंस इसलिए भी है क्योंकि इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में लिया गया है 2003 से, ठीक है। तो वर्तमान में ये हमारी एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, राइट। भीमबेटका की जो भी पेंटिंग्स हैं बिलोंग्स टू अपर पेलियोलिथिक, यहाँ पर अपर पेलियोलिथिक भी मिलती है जो हमने पहली वाली पढ़ी थी, मेसोलिथिक जो अभी हम देख रहे हैं, और चालकोलिथिक जो इसके बाद आएगा, ठीक है। यानी कि तीनों चरण जो हमने डिवाइड किए थे पेलियोलिथिक, मेसोलिथिक और चालकोलिथिक में, इस पेंटिंग को तीन के तीन चरण कहाँ मिलते हैं हमें, भीमबेटका में मिलते हैं, ठीक है। और उसके अलावा भी जो अर्ली हिस्टोरिक है, मिडिवल पीरियड यानी कि जो मध्यकालीन इतिहास है हमारा, जिसमें हम सुल्तानों के बारे में पढ़ते हैं, वहां की भी मिलती है, ठीक है। तो however most of the painting belong to the Mesolithic age. अब जितनी भी पेंटिंग मिलती है भीमबेटका में, हम देख रहे हैं कि हर वर्ग की मिल रही है, परंतु जो मुख्यतः जो सबसे ज्यादा है वो है आपकी मेसोलिथिक पीरियड की, ठीक। ये बात आपने याद रखनी है। आगे देखते हैं पेंटिंग टेक्निक क्या है मेसोलिथिक में। वेरियस कलर का इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे red, ochre, purple, brown, white, yellow, green. जैसे पर्पल नया कलर आ गया, तो मैंने कहा ना सांस्कृतिक तौर पे बढ़ते जा रहे हैं, नई नई खोज होती जा रही है, आविष्कार होते जा रहे हैं, ठीक है। और नेचुरल रिसोर्सेज से निकाले जा रहे हैं सारे कलर। अब आ गया आपका चल चालकोलिथिक। ये जो पीरियड है ये किस किस के मध्य आता है, ये आता है आपका लेट नियोलिथिक और अर्ली ब्रॉन्ज। देखिए सबसे ऊपर होता है पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक, नियोलिथिक, और नियोलिथिक के बाद हमारा ब्रॉन्ज एज शुरू होता है, तो उसके बीच का है ये, ठीक है। ये जो चालकोलिथिक पीरियड है ये नियोलिथिक और ब्रॉन्ज एज के बीच का है, ठीक है, चालकोलिथिक। अब आगे क्या है, during which human society started experimenting with the metal tools, यानी कि अभी तक तो वो पत्थरों पे, हड्डियों पे इस तरह से हथियार बनाते थे। अब कहीं ना कहीं जो मेटल्स होते हैं, जैसे आयरन होता है, सिल्वर होता है, इस तरह से कॉपर होता है, तो कहीं ना कहीं इन लोगों को ये मेटल का कहीं ना कहीं परीक्षण करने लगे, मतलब उसे हथियार बनाने लगे, ठीक है। इस तरह से आप समझ, समझेंगे, धातुओं का इस्तेमाल करने लगे। Slowly reorganising their society, society को रीऑर्गेनाइज करने लगे, मतलब कहीं ना कहीं अब इनकी एक सोसाइटी बन चुकी है। पहले ये अकेले थे, सबसे पहले फैमिली बनाई, फैमिली के बाद इन्होंने ग्रुप बनाए, अब ग्रुप के बाद ये सोसाइटी में आ गए। सोसाइटी में क्या हुआ था कि अब इनको एक, एक, एक शासक चाहिए था जो रूल करेगा सबको, अपने कबीले को बचाएगा। तो शासक के पास पावर होती थी और बाकी सब लोग उसको जो भी वो कहता था उसे मानते थे, और लोगों के पास थोड़े बहुत अधिकार होते थे, ठीक है। तो यहीं से तो राज्य की उत्पत्ति, उत्पत्ति होती है, जो आजकल का हमें राज्य दिखता है। जैसे भारत एक राज्य है, यस, और राज्य को कौन चलाता है, राज्य को एक संविधान चलाता है, ठीक है। तो ऐसे ही आपने याद रखना है। और यही जो आपको दिख रहा है is called the Chalcolithic period. तो चालकोलिथिक पीरियड में हमें ये समझ में आ रहा है कि इन्होंने सोसाइटी बनाना शुरू कर दिया है, तो इतना ये कुछ विकास कर गए हैं, ठीक है, सामाजिक तौर पे। अब देखिए ये पेंटिंग देखिए, इसमें आपको क्या दिखेगा, ग्रीन और येलो कलर ज्यादा दिखेगा आपको, देखिए दिख रहा है ना। तो यहाँ पर यही पॉइंट है कि चालकोलिथिक पीरियड की जो पेंटिंग्स थी उसमें ग्रीन और येलो कलर को ज्यादा इस्तेमाल किया गया।
तो याद रखिएगा ये जो कलर कॉम्बिनेशन है ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कलर तो हर जगह एक से मिल रहे हैं आपको, ठीक है। ऐसा थोड़ी ना कि जो पैलेोलिथिक है वहाँ पर लाल कलर का इस्तेमाल नहीं होता था, मीजोलिथिक में लाल कलर का इस्तेमाल नहीं होता है, केवल वो चालकोलिथिक में होता है, ऐसा नहीं होता, तीनों में होता है, परंतु कहाँ पर कौन सा ज़्यादा हो रहा है वो छोटी छोटी जो बारीकियां हैं वो आपने समझनी है, ठीक है। अब ये पेंटिंग देख के आपने समझ जाना है, ना ये पैलेोलिथिक की है ना ये मीजोलिथिक की है, ये है आपकी चालकोलिथिक की, ठीक है। The set of painting from this period are at, अगर इसकी पेंटिंग आपने देखनी है तो वो आपको मिलेगी महाराष्ट्र में, और महाराष्ट्र में कहाँ मिलेगा आपको? नरसिंहगढ़। महाराष्ट्र में एक जगह है नरसिंहगढ़, वहां पर आपको दिखेंगी चालकोलिथिक की जो पेंटिंग्स हैं, राइट। इनकी जो सबसे मुख्यतः जो ये जिस थीम में बनाई जाती थी, वैसे तो सभी थीम में बनाई जाती थी, परंतु जो मुख्य थीम थी इनकी वो थी ज्यादातर बैटल सीन्स, यानी कि जो युद्ध के ही ज्यादा इसमें चित्र दिखाए जाते थे, क्योंकि देखिए उस समय जो समाज था उसमें युद्ध ज्यादा होता था, क्योंकि कोई लॉ एंड ऑर्डर तो होता नहीं था, बस वही जो जंगल राज है वही चलता था, ठीक है। जो सबसे शक्तिशाली है वही सर्वाइव करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे there were many painting of bring ridden horses, मतलब घोड़ा चलाते हुए दिखेगा, मतलब आदमी क्या कर रहा है, घोड़ा घुड़सवारी कर रहा है, एलिफेंट के ऊपर बैठा हुआ है, ठीक है। और आदमी क्या है वो बो एंड एरो को कैरी कर रहा है ऊपर से, ठीक है। इंडिकेटिंग प्रिपेयर्डनेस ऑफ स्किमिनिश, स्किमिनिश मतलब स्किमिनिशर्स मतलब होता है कि जहां पर दो समूह आपस में लड़ रहे हैं, तो इस एक तरह का युद्ध का दृश्य हमें दिखता है चालकोलिथिक पेंटिंग्स में, ठीक है। ये बात आपने याद रखनी है। और अदर पेंटिंग्स में देखेंगे डिपिक्शन ऑफ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, जो हार्प है। देखिए पहली बार ये देखा गया कि चालकोलिथिक पीरियड में एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरह का होता है वो, इस एक, एक, एक उसका वुडन फेज होता है और यहाँ पर उसमें इस तरह की वायरें होती हैं, ठीक है। जैसे एक तरह का गिटार समझ लीजिए अब, या तो ऐसे ही वायरों को बजाया जाता था, बड़े होते थे, तो उसी को हम हार्प कहते हैं। तो हार्प दिखता है चालकोलिथिक पेंटिंग में, ठीक है। तो यहाँ से पता चलता है इस समय के लोग कहीं ना कहीं जो संगीत है उससे भी रूबरू हो चुके थे, राइट। पेंटिंग ऑफ छत्तीसगढ़ की बात करेंगे, Chhattisgarh Chhattisgarh is also home to the variety of caves, बहुत ज़्यादा केव्स हैं आपकी छत्तीसगढ़ में, गुफाएं हैं, जो कि कहाँ दिखती है आपको? कांकेर जनपद पे, कांकेर जनपद पे, ठीक है। जैसे कि शेल्टर ऑफ उटकुडा, गारागोडी, खापरखेड़ा, गोटीटोला, कुलगांव। तो ये साइट ऐसी है जहां पर आपको चालकोलिथिक पेंटिंग काफी मिलती है, और ये कहाँ आपकी छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। और कौन से जनपद में है? कांकेर के जनपद पे है। तो ये नाम आपको याद करने हैं बिल्कुल, जैसे कितनी बार ये जो प्री है वहां पर ये नाम आपको दे देंगे, पूछेंगे कौन से राज्य में स्थित है, तो इसका उत्तर है छत्तीसगढ़। और मेंस में आपने एक आध साइट को कोट कर देना है, ठीक है। अब some of the painting from the later period are, अब यहाँ पर देखिए जोगीमारा केव्स जो कि रामगढ़ हिल पे है, और ये कहाँ आपका छत्तीसगढ़ में, ठीक है। यहाँ पर भी ये चालकोलिथिक पेंटिंग हमें दिखती है। और जो जोगीमारा केव्स हैं painting were created before the Ajanta and Bagh caves, जैसे अजंता गुफाएं भी हैं और बाघ गुफाएं भी हैं, उससे पहले की हैं जोगीमारा केव में, ठीक है, क्योंकि ये प्री बुद्धा पीरियड में बिलोंग करती हैं। प्री बुद्धा यानी कि 525 बीसी में बुद्धा का जन्म, जन्म होता है, उससे पहले की बात है, तो हज़ार बीसी, तो हज़ार बीसी ऑब्वियसली 525 बीसी से पहले ही आएगा, है ना, पुराना आएगा। तो इसीलिए याद रखेंगे जो आपकी जोगीमारा जो गुफाएं गुफाएं हैं उसमें जो पेंटिंग्स हैं वो आपकी अजंता और जो बाघ की गुफाएं हैं उससे पुरानी है, ये बात आपने अच्छी तरह याद रखनी है और मेंस में भी ये कोट करना है आपने, ठीक है। तो ये है आपको दिख रहा है जो जोगीमारा केव्स हैं, राइट। और यहाँ पर देखिए एक है चितवा डोंगरी। देखिए इसमें जब मैं इसमें रिसर्च कर रहा था तो मुझे यहाँ पर एक स्लाइड देखिए, इसमें लिखा था कि सरकार भी डरती है यहाँ जाने से, चितवा डोंगरी, ठीक है। तो क्यूरियस हुआ, देखेंगे इसको, आप भी जरूर देखिएगा कि ये है क्या है चितवा डोंगरी। तो मुझे थोड़ा ऑथेंटिक लगा जब मैंने इसमें रिसर्च करी कि इसमें कुछ ना कुछ राज है अभी भी, तो लोग इसमें नहीं जाते हैं, इवन गवर्नमेंट तक नहीं जाती है, ठीक है। जो चितवा डोंगरी ये कहाँ पर है, छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। यहाँ पर हमें क्या दिखता है पेंटिंग में कि जो चाइनीज फिगर हमें दिखता है राइडिंग अ डोंकी, एक चाइनीज जैसा व्यक्ति दिखता है, वो गधे को चलाता हुआ दिख रहा है, ठीक है। तो ये हमें है, तो, तो डायरेक्ट आप इसको अपने मेंस में कोट कर सकते हैं। तो और प्री में तो डायरेक्ट आपको क्वेश्चन मिलते हैं। और यहाँ पर ड्रैगन भी दिखता है, पिक्चर ऑफ द ड्रैगन, क्योंकि ड्रैगन ज्यादातर जो सांस्कृतिक तरीके से जुड़ा हुआ है वो चाइना से जुड़ा हुआ है, चीन से जुड़ा हुआ है। भारत में ड्रैगन का इतना महत्व नहीं है। तो यहाँ से ये भी पता चलता है कि चीन के हो सकता है कुछ लोग यहाँ पर आए हों, ठीक है, तो उन्होंने यहाँ पर कुछ कलाकृति करी हो, तो ये है आपके चालकोलिथिक पेंटिंग के बारे में। तो आपने देखा हमने तीन पेंटिंग के बारे में देखा, पैलेोलिथिक पेंटिंग देखी हमने, मेसोलिथिक देखी और चालकोलिथिक देखी और उनकी विशेषताएं समझी, ठीक है। जैसे चालकोलिथिक में मैंने कहा कि ज्यादातर ये लोग येलो कलर का इस्तेमाल करते हैं, इस तरह से जो छोटी छोटी विशेषताएं हैं आपने समझनी है, ठीक है, और अपने मेंस में कोट करना है। तो देखिए अब मैं आ रहा हूँ आपके, जैसे कि आप जानते हैं टीओ एटीओ का पेपर अब नजदीक ही आएगा, ठीक है। तो ये जो आपका पूरा प्रीमियम लेक्चर्स का जो सेट है ये आपको मात्र पड़ेगा दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे का, ठीक है। और यहाँ पर आपको पता है आपके एज पर दी अभी तक का जो जानकारी हमें प्राप्त है उसके हिसाब से आपके तीन पेपर होंगे और तीनों की Test Series हमारे पास अवेलेबल है। अगर आप इंडिविजुअली परचेस करना चाहते हैं तो it will cost you only two thousand nine hundred ninety nine. और अगर आप कॉम्बो लेते हैं तीन के तीन Test Series प्लस आपको जो भी गवर्नमेंट अकाउंट जो चैप्टर वन टू एट है जो फिफ्थ एडिशन से पढ़ाया जा रहा है वो लाइन बाय लाइन, और प्लस आपको जितना भी Study मटेरियल, जितना भी हिस्ट्री ज्योग्राफी जो भी है सब आपको दिया जा रहा है कॉम्बो में केवल मात्र सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे में, राइट। ये बात आपने याद रखनी है। और एक और है जिसमें आपकी Test Series नहीं है, केवल इसमें आपको प्रीमियम लेक्चर्स मिलेंगे और स्टडी मटेरियल मिलेगा जो मात्र आपको पड़ेगा दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे का। ये बात आपने याद रखनी है। और देखिए it's all about mains writing. अगर जितना हम समझ पाए, जितना अभी तक पता है औपचारिक तौर पर कि इसमें मेंस राइटिंग है आपकी टीओ एटीओ में डायरेक्ट, तो इसमें mains writing is a skill, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपका कॉन्सेप्ट कितने भी क्लियर हो परंतु आप मेंस राइटिंग नहीं करते हैं, बार बार रिवीजन नहीं करते हैं, प्रैक्टिस नहीं करते हैं, तो आपका स्किल डेवलप नहीं हो सकता, राइट। तो यहाँ पर आप देखिए इस तरह से आपकी कॉपी चेक होती है goyala classes में, इस तरह से ये फ्रंट पेज है, यहाँ पर मार्किंग होती है आपका जो भी रिमार्क है, ठीक है, वो दिया जाता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इस तरह से ये कॉपी चेक होती है, एक एक पॉइंट को पकड़ा जाता है, ये आप देख रहे हो। इवन स्पेलिंग मिस्टेक्स अगर आप करते हैं तो वो भी ध्यान दिया जाता है, ये रिमार्क है। तो इस तरह से ये मार्क्स दिए जाते हैं। अब देखिए ये जो मार्क्स दिए गए हैं मोहित राठी जी को, आज ये कहाँ है, एटीओ में, ठीक है। तो नेक्स्ट आप लोग को भी यहाँ आना है, राइट। तो ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसमें हम डेली अपडेट्स देते हैं, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो होती हैं वो आप तक पहुंचाई जाती हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आपने पेपर निकालना है, इंपॉर्टेंट ये है कि आपने मेरिट में आना है, क्योंकि हमारे वहाँ आर्टिकल 16 है। आर्टिकल 16 किसकी बात करता है? आर्टिकल 16 कहता है कि सबको मौका देना है, सबको मौका देना है, पर किसका मौका देना है? पेपर अटेम्प्ट करने का। परंतु जितनी पोस्टें होंगी उतने ही लोग रिक्रूट होंगे ना, यानी कि क्रीम, जो ऊपर का क्रीम होता है जिसे हम मेरिट कहते हैं, पोस्ट वो ही पाता है, राइट। तो इसके माध्यम से आप अपने आप को अपडेट रखेंगे। तो यहीं से मैं ये लेक्चर एंड करने जा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है लेक्चर आपको पसंद आया होगा। जय हिंद।